नमस्कार अधर स्विद्यमंदिर कोल्य की ओनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है आज हम कर रहे हैं पाठ दस नारी शक्ति का प्रतिक अधा पाठ कल हमने पढ़ा था इसके आगे का पाठ है जो हम आज पढ़ेंगे कल अमने पढ़ा था कि भगीनी निवेदिता मूल रूप से आईरलेंड के महिला थी जो कि स्वामी विवेकनंद के विचारों से प्रभावित होकर भारत आई थी उनका पूरा नाम मार्गेट एलिजबेट नॉबेल था तता इनके पिता का नाम सेमवल रिचमड नॉबेल था तता माता का नाम मेरी इसाबेला था बचपन में इनके माता पिता का देहांत हो जाने की कारण इनका लालन पालन है इनके नाना हैमिल्टन ने किया था मारब केट को पढ़ना अच्छा लगता था और पढ़ना भी अच्छा लगता था अपने सिक्षन पदित्यों के दुआरा पढ़ाती थी आईए इसके आगे का पाट है जो कि आज हम पढ़ेंगे मारब की सिक्षा लंदन चर्च के आवाश्य विद्धाले में हुई थी मारब को सिक्षन का कारी अच्छा लगता था अतेवे 17 वर्ष के उम्र में ही एक विद्धाले में पढ़ाने लगी वे स्वयम के दौरा विक्सित पद्धती से सिक्षा दिया करती थी धर्म में रूची होने के कारण वह चर्च के गती वीदियो में भी भाग लेती थी अधिकान से समय अध्यन, मनन, सत्य के खोज में ही लगा दी थी तो मारब के को क्या था कि पढ़ना और पढ़ने का काम है जो कि अच्छा लगता था सत्रा वर्ष की उम्र में ही उन्होंने एक विदले में पढ़ना शुरू कर दिया था तता अपना जो अधिकान से समय वो अध्यन में और सत्य के खोज में ही लगा दी थी तबी एक गटना गटी जो उनके जीवन को एक नया मोड देने वाली थी वह गटना थी कि एक सन्यासी का लंदन में आगमन हुआ नाम था स्वामी विवेकानद स्वामी जी स्षिकागो के विशो धर्म सम्मिलन में ख्याती अरजित कर अपने कुछ मित्रों के आग्रेय पर वह इंगलेंड आये थे मारगेट की स्वामी जी से प्रथम बेठ यहीं हुई थी मारगेट ने स्वामी जी के प्रवचन सुने वाद विवाद तर्क वितर्क किया और अपने आपको पूर्ण संतुष्ट कर लेने के उपरांती उन्होंने स्वामी जी को अपना आदर्स चुना स्वामी जी के आगरें पर उसने भारत आना तै कर लिया भारत आकर वो अत्यदिक प्रस्टन हुई वे गंगा के किनारे वेलूर मट की एक कुटिया में दो अमेरिकन महिलाँ के साथ रहेने लगी जो स्वामी जी की सिश्चाएं थी तो मार्गिट अलीजबेथ ने किया कि भारत आई और वेलूर मट की एक कुटिया में दो अमेरिकन महिलाएं रहती थी जो कि स्वामी जी की सिश्चाएं थी उनके साथ रहने लगी स्वामी जी ने मार्गिट को नया नाम निवे दिता दिया और आगरे किया कि वे भगवान वे भारत माता के चर्णों में अपना जीवन अर्पित करें तो मार्गिट को नया नाम निवे दिता किसने दिया था? स्वामी जी याने कि स्वामी विवेकानंद ने दिया था बगिने निवेधिता ने विवेकानंद के उपदेशों को जन जन तक प्रहुचाने का कारिय करने के साथ चाथ कलकत्ता में लड़कियों का एक स्कुल भी आरंब किया वहां चोटी-चोटी लड़कियों को पड़ाने लिखाने के साथ मिट्टी का काम, चित्रकारी का काम आधी भी सीखाया जब कलकत्ता में महमारी फेली तो निवेधिता ने टोली बना कर दिन रात भूग प्यास की जिनता किये बिना रोग्यों के चिकित्सा सेवा सफाई आधी कारे कर पिडितों के मदद की उन्होंने अंग्रेजी समचार पत्रों में अपिल प्रसारित कार मदद मांगी वह धन संग्रे किया वह लेखन, कला, एवाम बोलने में निपुन थी इस शमता का उप्योग कर वह अपनी बात बड़े-बड़े सम्हों तक पहुंचाने में सफल लोई तो मारगेट एलेजाबेट उन्होंने क्या किया था? कि जब कलगता में महामारी फेली तो टोली बना कर भुग प्यास की चिंता किये बिना रोग्यों की चिकित्सा और सेवा सफाय अधिका कारे कर पिडितों की मदद की थी तथा धन संग्राय भी किया निवेदिता ने जब अंग्रेजों का भारतियों के साथ बरबरता पून विवहार देखा तो वहेव पून ताकत के साथ भारत की स्वतंत्रता के लड़े का समर्तन करने लगी उन्होंने बंगाल विबजन का विरोध किया उन्होंने जग्दिस चंद्र बश्यों की पादक्ये लिखने का कार्ये भी करने लगी उन्होंने भारती इस्त्रियां जोके अधिक प्रभावित करती थी उन्हें लज्जा, विनम्रता, स्वाभीमान, सेवभाव, निष्टावान, मुम्मत्व, आदि के प्रतिमूर्ति दिखाए देती थी वह समय समय पर महिलाउं क लक्षमे भाई, अहिल्या भाई के विर्तपुर्ण काजोग को भी याद दिलाते थी, उनकी द्रश्टे से प्रांतव भासा आदि से उपर थी, भगिने निवेदिता ने भारत को अपनाने के बाद कभी भी अनुभव नहीं होने दिया कि वह एक विदेशी है, उन्होंने भारत के लिए जोग भी किया, उसे कोई अन्या नहीं कर सकता था है, वह भी स्वामी जी की तरहे, चम्मालिस वर्स की अल्प वायू में निच्चे उद्रत वेद की पावन रिचाओं का सद्यों इस्परन करती हुई, इस संसार से विदा हो गई, यानि कि चम्मालिस वर्स क अल्प आयू में ही उनका दिहांत हो गया, तो जो रिचाओं थी वो इस प्रकार थी, अस्तो मासद गम है, तमसो मास जोतिर गम है, म्रत्यों मां अम्रतम गम है, तो ये तो था हमारा पार्ट, आईए इस पार्ट के कुछ प्रशनों तर है, वो हम करेंगे, भारत आने से पह रूच होने के कारण, वह चर्च की गती वीदियो में भाग लेती थी, और अपना ज्यादाता समय अधियान, मनन और सत्य की खोज में लगाती थी, हमारा दूसरा प्रशन है, स्वामी विवेकानन्द से मिलने के बाद, मार्गेट ने भारत आने का नीने किया, कैसे, स्वामी विवेकानन्द से मिलने के बाद, मार्गेट ने स्वामी जी के प्रवचन सुने, वाद विवाद तर्क वितर्क किया, और अपने आपको पूरी तरह संतुष्ट करने के बाद, उन्होंने स्वामी जी का अपना आदर्स चुन, और स्वामी जी के आगरे पर उन्हो तो इस प्रकर आज हमने पाट पड़ा था भगिनी निवेदी था इसके प्रश्णों तरह जो कि हम कल करेंगे